तो गुट दे टू आल गाइस एंड वेलकम बैक इन अनदर सिशन आफ हार्डवेर मास्टर्स ट्रेनिंग गाइस यह मास्टर ट्रेनिंग इसलिए क्यों कि इसमें सबसे अलग और बहुत ही अच्छे तरीके की बहुत ही अच्छे लेबल की आप ट्रेनिंग पाओगे बहुत ही बेसिक सिलेके अडवांस लेबल तक का टुटोरियल मैं यह हार्डवेर का स्टार्ट किया हूँ और एक मास्टर लेबल की ट्रेनिंग यह आपको मिलेगी सो जितनी भी अभी trainings मैं start कर रहा हूँ एक master level की training है और आप master बन सकते हैं चलिए hardware की इस series में हम लोग समझते हैं आयो port के बारे में complete technology explain करने वाला आयो port के बारे में सो वीडियो को अंतक देखिएगा अगर आप hardware में interest रखते हैं hardware engineer बनना चाहते हैं तो यह video अंतक देखिएगा दोस्तों को share जरूर कर दीजेगा यह video like कर दीजेगा and नए है तो subscribe भी कर लीजेगा और दोस्तों को share कर दीजेगा चलिए guys start करते हम लोग hardware के इस particular topic को लेकर जो की है ioport guys ioport क्या होता है इसको explain करने से बहले मैं आपको दादू Instagram का link वीडियो के description में join कर ले या सामने link आपको दिख रहा है join कर ले जिस पर जाकर आप मेरे से personal communication and अपनी problem का solution भी ले सकते हैं चलिए आप बात करते हैं यहाँ पर आगे के concept की तो ioport ioport का guys full form होता है input output port i का मतलब होता है input और o का मतलब होता output बाकी ports होता है guys input output port होता क्या है आईए बीस्तार में आपको समझाते है so guys यहाँ पर ioport को लेकर जो बात हो रही है we can connect all peripherals through ioport अब का इस बहुत सारे लोगों को peripherals नहीं बता होगा तो मैं एक एक करके सारे peripherals आपको बता देता हूँ जो कि हम लोग ioport पे connect करते हैं आगे जो बात करते हैं like जो ioport का peripherals में connect करते हैं हम लोग keyboard mouse connect करते हैं हम लोग USB pen drive connect करते हैं हम लोग external hard disk connect करते हैं हम लोग यहाँ पर joystick, mic and barcode recorder, stylist pane, web camera, fingerprint scanner, touchscreen pad and touchpad बहुत सारी चीज़े यहाँ पर add करते हैं यह सारे जो component add होते हैं हमारे computer पर यह हमारे IO port पर जाकर connect होते हैं so input output port होता है, जहां से हम लोग कुछ input instructions देते हैं अपने computer पर और उस device के तरू हम लोग monitor पर उसका output देखते हैं तो यह एक IO port भी है, guys IO port इसको input तो यहाँ से देते हैं, output भी यहाँ पर ही आप ले तो IO port से ही ले तो like VGA port, DVI and यह सारे ports जो होते हैं parallel port यह सब हमारे input output port में आ जाते हैं बात करते हैं यहाँ पर IO ports की, तो यहाँ पर हमारे पास यह पूरा का पूरा back panel है, किसी भी computer पर यह सारे IO port guys अब इन IO port को अगर explain करूं, तो सबसे पहले यहाँ पर हमें मिल जाता है, देखें यहाँ पर 6 pin का और यहाँ पर एक अगर हम लोग ground pin यह लेते हैं, तो यह हमारा 7 pin का हो जाता है तो प्रॉक्स में यह जो port होता है, green color का, यह mouse connectivity के लिए होता है और यह जो violet color का होता है, यह हमारा keyboard connect करता है, इसके बारे में काफी विस्तार में मुझे समझाना है जो आगे आपको मैं बता रहो कितने voltage की supply होती है सारी चीजे, USB port सभी को पता है यह parallel port होता है, यह serial port होता है, यह VGA port होता है, फिर हमारा land port होता है, फिर यहाँ पे हमारे कुछ mic controller port होते है अब इन सारे port को थोड़ा सा detail में हम लोग समझते है, तो PS2 port जो हमारा होता है, यह हमारा keyboard and mouse को connect करता है इसके सारे pin को हम लोग समझें, अगर तो यह male and female में आ जाता है, जो भी हमारा socket label पे होता हो female connector होता है जो हमारा plug label पे होता है, वो male connector होता है, यह ऐसा बोला जाता है, यहाँ पे जो 6 pin होती है अगर हम लोग यह जो ground pin है, इसको अगर छोड़ दें, थमारे पास 6 pin आ जाती है, यह 1, 2, 3, 4, 5, 6, ओके यहाँ पे जो 1 pin होती है, 1 pin data को carry करता है, 2nd pin not implemented में है, 3rd pin आपका ground के लिए है इसमें जो voltage की power supply है, प्लस 5 volt का power supply होता है, clock bandwidth को control करने के लिए होता है, then not implemented होता है 6 pin का, तो अगराल यहाँ पे देखा जाए, तो 2 and 6 pin का कोई भी यहाँ पे role नहीं है okay, so 2 and 6 pin अभी not implemented में है, in case कहां भी इसका use है, maybe आगे हम लोग इसके बारे में भी discuss करेंगे so guys, यह चीज़ आपको नहीं पता रही होगी, so कितना voltage का power supply है, यह पता चल गया 3rd pin जो ground pin होती है, वो आपको पता चल गया, तो यह सारी चीज़े होती है चल यह आगे बात करते है, serial port को लेकर, serial port हमारा कुछ इस तरीके के look में होता है यह 9 pin का connector होता है guys, अब इसमें 9 pin का यह connector क्या-क्या content रखता है, यह सारी चीज़ों के बारे में बात करते है इसको अगर हम लोग pin 1 बोलते हैं, तो pin 1 data carry के लिए होता है और pin 2 की अगर हम लोग बात करें, तो receive data करता है, pin 3 की बात करें, तो यह data transmit करता है जो कि आप लोग को नहीं पता होगा, बस इतना ही पता रहा होगा भी तक की, हंजी, यह हमारा serial port होता है और serial port के तुरू हम लोग serial devices connect करते हैं, routers वगर भी connect कर सकते हैं इसके तुरू pin number 4 पे हम लोग data terminal के लिए काम करते हैं, जो कि DTR devices को support करता है और 5 pin जो हमारा होता है, वो ground pin के लिए होता है, हर जगा ground pin होता है, क्योंकि guys voltage को power supply या voltage के maintenance को balance करने के लिए कहीं न कहीं ground pin भी होना चाहिए ताकि वो proper functionality कर पाए, pin number 6 की बात करें तो data set के लिए होता है और pin number 7 की बात करें तो request to send के लिए होता है, और pin number 8 की बात करें तो clear to send के लिए होता है pin number 9 की बात करें तो यह ringing indicator होता है, तो यह हमारा serial port का कुछ component होता है उसका काम होता है, USB port सभी को पता होगा, तोला से advance में समझते है 1, 2, 3 port इधर से कर हम count करते हैं, 1 port जो हमारा होता है plus 5 volt के लिए होता है और जो 2 port होता हमारा data minus के लिए होता है, 3 port हमारा data plus के लिए होता है 4 port जो हमारा होता हो ground pin के लिए होता है, तो इस तरीके से हमारा काम करता है आप यहाँ से इसके तुरू समझ सकते हैं, अगर इस तरीके से आपका port है, तो यह भी आप देख सकते हैं बहुत पहले इस तरीके का भी port आता था है और printer वगरे में भी आप देखें हो इस तरीके का port में मिल जाता है तो यह A standard पे है और यह B standard पे है तो दोनों standard आज भी हमारे पास available होते हैं कुछ printers वगरे के port इस तरीके से होते हैं D type के और इस तरीके से तो में भी USB में भी इस तरीके का आता है तो यहाँ पे दिया गया है कि इसके voltage की power supply अगर maximum बात करें तो हम लोग 5V का होता है आगे बात करें VGA port का जो कि 15 pin का connector होता है यहाँ से 1,2,3,4 की counting है तो यह कैसे 1 number pin red color का red video को add करता है या red video को manage करता है 2 number pin green के लिए होता है 3 number pin blue के लिए होता है अब सोचो कि अगर आपका एक number pin damage हो जाए तो क्या होगा red जो video का connection है वो loss होने लगेगा तो आप इस तरीके से पैचान सकते pin number 1 damage है या क्या है तो इस तरीके से यहाँ पे सारे pin का number and उसके detail दिया हुआ है जिसका screenshot लेके आप detail में समझ सकते हैं तो काफी better आपको यहाँ पे समझ में आ जाएगा कि हाँ कौँसी pin से कौँसा color damage होता है क्योंकि इसके through हम लोग display पे output लेते हैं यह VGA port होता है 9 pin का होता है और इस तरीके के look में आता है जिसको हम लोग अपने computer पे लाके connect कर देते हैं तो यह जो हमारा port होता है यह directly दूसरे side monitor से connect हो जाता है जहाँ पे अगर हमारा कोई भी इसमें से pin damage होता है चाहे वो इस port से लेकर plug से लेकर हो चाहे इस socket से हो तो यहाँ पे उस से related color का यहाँ पे disbalance हो जाता है फिर बात करते है sound port की sound port में एक mic के लिए होता है जो input देता है एक output के लिए होता है और एक stereo sound वागर का input लेने के लिए यहाँ पे हो जाता है तो guys यह काफी better तरीके से आपको समझ में आ गया होगा so thank you so much guys यह complete video देखने के लिए I hope यह IO ports का scenario समझ में आया होगा so guys video को like करेंगे, share करेंगे, support करेंगे and bell icon जरूर दबा लेंगे क्योंकि बहुत सारे update आप लोग से miss हो जाएंगे अगर bell icon नहीं press करेंगे तो bell icon दबा कर रखेंगे ताकि अगला update आपको सबसे पहले मिले so मिलते हैं next video में guys thank you